नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूं आदेशपुरी। BPSC द्वारा एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ शिक्षक बहाली के लिए आवेदन लिए जा रहे हैं। कल शाम तक आवेदन लिए गए और आज से लेकर परसों तक यानी कि 22 तारीख तक आपको लेट फाइन जमा करके आवेदन कर सकते हैं। बता दें आपको कि लेट फाइन जो है वो जितना फी है उसका दुगुना चार्ज आपको पे करना पड़ेगा। इसके साथ साथ आपको हम बता दें कि कल शाम तक सात लाख तिरानवे हजार कैंडिडेट्स ने फॉर्म फिलअप कर दिया है, यानी कि कहा जाए तो लगभग 8 लाख के आसपास शिक्षक बहाली में फॉर्म फिलअप हुए हैं। पहले से ही अनुमान लगाया जा रहा था कि 8 लाख के आसपास जो है वो फॉर्म फिलअप किए जाएंगे। आपको बता दें कि सबसे अधिक संख्या जो है वो एक वर्ग एक से लेकर 5 तक के लिए है, आ, लगभग अस्सी हजार, अस्सी हजार सीट है। और आपको बता दें कि साढ़े छः लाख के आसपास, साढ़े छः लाख से 7 लाख के आसपास जो है कक्षा 1 से 5 के लिए कैंडिडेट्स ने आवेदन किया है। वही कक्षा 9 से 10 में जितना सीट है उसके दुगुने लगभग कैंडिडेट ने एप्लीकेशन डाला है। तो वही ग्यारहवीं बारहवीं में लगभग जितने सीट हैं यानी सत्तावन हजार उतने के आसपास ही फॉर्म डले हैं। सबसे आश्चर्य की बात है कि बिहार के 4 लाख नियोजित शिक्षक, जिनको ये कहा गया था कि अगर आपको अस्थायी राज्यकर्मी का दर्जा प्राप्त करना है यानी कि सरकारी टीचर आपको बनना है तो आपको इस परीक्षा में शामिल होना पड़ेगा, नहीं तो आप नियोजित ही रहिएगा। लेकिन बताएं आपको कि नियोजित शिक्षकों के द्वारा नई शिक्षक नियमावली का ही विरोध किया गया और इस परीक्षा का भी विरोध किया गया। और आपको बता दें कि मात्र तिरसठ हजार चार लाख शिक्षकों ने फॉर्म डाला है इस बहाली प्रक्रिया में। आपको बताएं कि परीक्षा जो है वो 23, 24, 25, 26 अगस्त को नियत किया गया है और इससे संबंधित जो सूचना निकल के आ रही है उसके मुताबिक ये BPSC ने इसको लेकर तैयारियां शुरू कर दी है। लगभग 1500 से अधिक परीक्षा केंद्रों पर ये परीक्षा होना है। आपको बताएं कि शिक्षक नियुक्ति की परीक्षा राज्य के 1500 से अधिक केंद्र पर होने की संभावना है। बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से शिक्षक नियुक्ति की परीक्षा की तैयारियां जोर शोर से की जा रही है। परीक्षा में अब तक साढ़े आठ लाख अभ्यर्थियों ने पंजीयन कराया है, वही सात लाख तिरानवे हजार ने फाइनल रूप से अपना आवेदन कर दिया है। सभी जिलाधिकारियों को जिलों में अभ्यर्थियों की लगभग संख्या भी बता दी गई है, उसी हिसाब से तैयारी करने को कहा गया है। साथ ही परीक्षा केंद्रों पर उचित व्यवस्था के साथ अच्छे संस्थानों का चयन करने का निर्देश दिया गया है ताकि परीक्षा में कोई परेशानी न हो। वही आपको बता दें हम कि खबर दिया हुआ है हिंदुस्तान पेपर में कि 16,000 पदों पर ही, यानी कि एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ कुल पद हैं, जिनमें 16,000 पदों पर ही दूसरे राज्य के अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं। इसके लिए तर्क भी दिया गया है। इसमें बताया गया है कि जो प्राथमिक विद्यालय है उसमें उनासी हज़ार नौ सौ तैंतालीस सीट है, जिनमें साठ परसेंट आरक्षण है, जो कि अड़तालीस हज़ार हो जाता है। इसके बाद बचता है, आपको बता दें कि बयालीस हज़ार, बत्तीस हज़ार के आसपास बचता है, जिसमें पैंतीस हज़ार के आसपास जो है, पैंतीस प्रतिशत के आसपास जो है वो महिलाओं को आरक्षण है। तो सोलह हज़ार जो सीट है प्राथमिक के, उस पर ही जनरल कैटेगरी बिहार के और दूसरे राज्यों के कैंडिडेट्स का मुकाबला होगा, उस पर यह होगा। और आपको बता दें कि सबसे ज़्यादा फॉर्म जो है, लगभग कहा जाए तो 90 प्रतिशत जितना फॉर्म जमा हुआ उसका 90 प्रतिशत जो है केवल कक्षा एक से पाँच के लिए हुआ है। वही नौवीं से दसवीं और ग्यारहवीं बारहवीं के लिए एस टी होना अनिवार्य है, जो कि राज्य द्वारा आयोजित की जाती है। ऐसे में दूसरे राज्य के कैंडिडेट नौवीं से दसवीं और ग्यारहवीं से बारहवीं में भाग नहीं ले सकते। और यह भी कारण है कि इस आ, आ, कक्षा में आवेदन काफ़ी कम पड़े हैं। ग्यारहवीं और बारहवीं में देखा जाए तो सीट के बराबर ही, सीट से कुछ कम ही आवेदन पड़े हुए हैं। नौवीं दसवीं में भी देखा जाए तो सीट का लगभग दुगुना ही आवेदन पड़ा है। कारण इसका यही है कि सीटेट जो है वो एक से आठ क्लब कक्षा के लिए होता है, नौ दस ग्यारह बारह के लिए एस टी ई टी होता है। एस टी ई टी राज्य में ही होता है। और राज्य में भी बता दें कि एस टी ई टी जो है समय समय से नहीं हो सका है, आर्ट्स का नहीं हो सका है, जिसके कारण कैंडिडेट्स जो कैंडिडेट जो है वो फॉर्म नहीं डाल सके हैं नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं में। और यही कारण है कि इस फॉर्म की संख्या कम है। लेकिन सबसे ज़्यादा भीड़ जो है एक कक्षा एक से पाँच के बीच में है। तो तैयार हो जाए, अब आपकी परीक्षा में गिने चुने दिन बचे हुए हैं, लगभग देखा जाए तो तीस दिन के आसपास, तीस बत्तीस दिन बचा हुआ है, क्योंकि एक दो दिन आपको ट्रेवलिंग में लगेगा, जहाँ सेंटर दिया रहेगा वहाँ जाने में लगेगा। तो एक महीने के आसपास आपके पास समय बचा हुआ है। जी जान झोंक दे, आ, जो भी रेफरेंस बुक जो आपके शिक्षक बताते हैं उसका पालन करें, आ, फिर से आप जो है सेट प्रैक्टिस करें और टेंशन ना लें। केवल आप जो सिलेबस है उस सिलेबस को अच्छे से पढ़ें, रेफरेंस बुक एनसीईआरटी बीटीसी के किताब को पढ़ें। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। आपकी परीक्षा जो है अच्छा जाए, तैयारी अच्छा हो। 24 अगस्त से आपका परीक्षा फिक्स है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।